नूंह में हुई हिंसा के बाद साइबर सिटी में सुरक्षा चाक चौबंद कर दी गई है। बीते 2 दिनों में Gurugram पुलिस द्वारा दंगाइयों के खिलाफ 15 FIR दर्ज कर 8 को गिरफ्तार किया गया है। साइबर सिटी की सुरक्षा के लिए 2800 पुलिस कर्मियों की तैनाती की गई है। वहीं Gurugram पुलिस की माने तो स्थिति शांतिपूर्ण है। वहीं पुलिस ने वर्क फ्रॉम होम की कोई अपील नहीं की है। बजरंग दल के संयोजक मोनू मानेसर की गिरफ्तारी को लेकर पुलिस संतोषजनक जवाब नहीं दे पाई।
सर, अब तक की क्या कुछ स्थिति है Gurugram शहर की, जो नूंह में जो बवाल हुआ उसके बाद?
जिस प्रकार से नूंह मेवात जिले के अंदर जो घटनाक्रम हुए उसके दौरान 31 जुलाई को जो घटनाक्रम गुड़गांव के अंदर हुए और उसके बाद 1 अगस्त को जो घटनाक्रम हुए उसका संक्षिप्त विवरण गुड़गांव पुलिस द्वारा आपको दिया जा रहा है। गुड़गांव पुलिस पर पिछले 2 दिन के अंदर लगभग 15 FIR registered करी गई हैं ऐसे सभी दोषियों के खिलाफ जो अलग अलग ऐसी इलीगल एक्टिविटीज़ में आगजनी के अंदर जो संलिप्त पाए गए हैं। इसके अंदर जो अभी तक 8 एक्यूज्ड को अरेस्ट करा गया है और 30 ऐसे जो लोग हैं व्यक्ति विशेष है जिनके खिलाफ प्रिवेंटिव एक्शन के तहत कार्रवाई करी गई है। इसके अंदर एक FIR registered हुई थी जो सेक्टर 57 के अंदर एक अंजुमन मस्जिद के अंदर घटनाक्रम हुआ था जिसमें 2 व्यक्ति घायल हुए थे, जिसमें एक व्यक्ति की वहां पर मौके पर डेथ हो गई थी और दूसरा व्यक्ति है जो इंजर्ड हुआ था, तो उनके खिलाफ संबंधित धाराओं के अंदर under section 302, 307 attempt to murder और मर्डर के तहत कार्रवाई करी गई है। और उस पर्टिकुलर केस के अंदर 4 व्यक्ति विशेष को जो उनके अंदर आरोपी थे, सस्पेक्ट थे, उनको अरेस्ट करने में गुड़गांव पुलिस ने सफलता प्राप्त करी है।